सो हेलो भाई लोग, कैसे हो आप लोग? देख रहे हैं Royal sp Gaming के यूट्यूब चैनल और आज मैं खेल रहा हूँ sky block, I mean sky factory. तो आप देख सकते हो, वैसे मैंने कुछ किया नहीं अभी कोई ग्रो, और आप लोग देख सकते हो अगले एपिसोड में जो लीव्स रखा था वो अभी पानी में कन्वर्ट हो चुका है। तो आज हम और ज़्यादा प्रोग्रेस करने वाले हैं, तो चलिए चलते हैं। ओके, तो अभी मैं ये बुक पढ़ रहा था तो इसमें काफ़ी कुछ लिखा है लीव्स बारे में और काफ़ी सारी चीज़ें लिखी है, पर ऑब्वियसली इस बुक की कोई ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे फेंकने वाला हूँ, क्योंकि मैं वैसे भी कोई बुक पढ़ता नहीं सिवाय अपने स्टडी की। तो पहले तो मैं ट्री चॉप कर लेता हूँ। तो ये दो लीव्स बचे थे तो उसे भी मैंने निकाल दिया। तो काफ़ी सारे लीव्स हो चुके हैं ऑलमोस्ट, तो अभी वो मैं वुड निकाल सकता हूँ आसानी से। तो अभी अभी एक गड़बड़ हो चुकी है कि मैंने अभी जो सैपलिंग लगाई वो बड़ी हो गई है, और आपको पता ही है वो वाला पेड़ है जो सबसे बड़ा होता है ओक वुड में। तो यार मुझे ये वुड नहीं चाहिए था, पर फिर भी मिल गया, चलो कोई दिक्कत नहीं। तो अभी मैं एक बैरल बना रहा हूँ ताकि मैं अपना जो कीमती सामान है वो रख सकूँ, क्योंकि अभी ये गोल्ड और आयरन तो काफ़ी कीमती है, और ख़ास करके कोबलस्टोन। ओके, तो एक छोटी सी दिक्कत के कारण अभी मुझे फिर से क्रॉक बना के इस पूरे ट्री को उजाड़ना होगा। यहाँ लगा देते हैं अब हम सैपलिंग्स, और इधर वंडरिंग ट्रेडर भी स्पॉन होगा कभी-कभी।
ओ हो हो यार <laughs> हमें एक डायमंड मिला, सही है। कोल भी है और कोबलस्टोन भी आ चुके हैं। तो अभी मैं आयरन इनगट बना के वाटर लेने वाला हूँ, बकेट बना के। तो पहले ये बना लेते हैं। तो स्टोन बैरल में बनेगा लावा, और बकेट चाहिए यार, बकेट अभी तक नहीं आई। ओके, तो बकेट आ चुकी है। तो हमें एक बकेट लावा कैसे मिलेगा यार, अभी पानी तो मिला है। तो ये यहाँ रखते हैं और इसके अंदर रखेंगे हम स्टोन। तो ये थोड़ी देर बाद लावा बन जाएगा। तो इसे देर लगती है पर बन जाएगा ये। तो इसमें भी पानी बनाने के लिए रख ही देते हैं ताकि हम इन्फिनिटी वाटर सोर्स बना सके। तो अभी मैं अपने जो एरिया है उसके आसपास एक लेयर बना देता हूँ ताकि मैं गिर ना सकूँ इसलिए। ओके, तो अभी मुझे थोड़ी सी डर्ट चाहिए। तो डर्ट के लिए तो मुझे लीव्स इकट्ठे करने होंगे फिर से। ओके, तो अभी के लिए इतने ठीक ही होंगे क्योंकि मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए। तो अभी हम एक cobblestone generator बनाने वाले हैं, तो उसके लिए मुझे थोड़े से डर्ट चाहिए क्योंकि डर्ट के बिना तो हम नहीं बना सकते। और थोड़े से कोबलस्टोन स्लैब भी ले लेते हैं क्योंकि काम आएगी ये सब चीज़ें। ओके, तो cobblestone generator बनाना यही सही होगा क्योंकि वैसे भी ये रास्ता खुला ही है और अच्छा भी। तो ऐसे दो, फिर एक दो, तो यहाँ आएगा पानी और ये आएगा ऐसे।
और इसे मैं इसलिए कवर कर रहा हूँ ताकि अगली कई बार क्या होता है कि जो कोबलस्टोन है वो नीचे गिर जाते हैं और वो पानी के सहारे चले जाते हैं, तो हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए कोई भी चीज़। हो गया, तो अभी हमें लावा चाहिए, तो ये लो, एकदम इजी है। और लावा हम डालेंगे इधर यहाँ पे, और cobblestone generator रेडी। तो इसे अभी हम यहाँ से कवर कर देते हैं ताकि मैं पर्सनली नीचे ना गिरूँ, क्योंकि यहाँ मुझे अपनी सेफ्टी पहले रखनी होगी। तो अभी एक पिकेक्स बना लेते हैं, और अगर ये बिजली यहाँ गिरी तो सच में पूरा प्लेटफॉर्म चलाएगी, पर I wish कि ऐसा ना हो। तो मैं थोड़े से कोबलस्टोन इकट्ठे कर लेता हूँ और फिर आपसे वापस मिलता हूँ। ओके, तो मैंने थोड़े से कोबलस्टोन इकट्ठे कर लिए हैं और अभी मैं इसे ऐसे यूज़ कर सकता हूँ। और इसकी एक बुरी चीज़ यही है कि इसमें हम हॉपर नहीं लगा सकते, वरना हमारा सारा सिस्टम ऑटोमेटिक हो जाता। आज के लिए इतना ही, क्योंकि आज हमने cobblestone generator बना लिया है। तो इसके बाद मैं EF के कोबलस्टोन करूँगा और कलेक्ट करूँगा कोबलस्टोन, और देखते हैं कितने कोबलस्टोन इकट्ठे मैं कर पाता हूँ। तो जो भी होगा वो आपको अगले एपिसोड में पता चलेगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं नए गेमिंग एपिसोड में। तब तक के लिए बाय।